नमस्कार साथियों, जब भी आपका और आपकी Wife का डिस्प्यूट होगा और वो डिस्प्यूट कोर्ट तक पहुंचेगा तो अल्टीमेटली आप भी और आपकी पत्नी भी ये चाहेंगे कि डिस्प्यूट जो है वो रिजॉल्व हो जाए, जिसके लिए बेटर रास्ता क्या है कि filing of mutual divorce petition. उसमें साथियों एक अमाउंट तय होता है और कई बार अमाउंट बड़ा हो जाने से, राशि की व्यवस्था ना होने से आप सिक्योरिटी चेक अपनी पत्नी को देते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब म्यूचुअल divorce की फाइनल डेट आती है और आप पूरा पेमेंट कर देते हैं तो आपकी पत्नियां कहती हैं कि चेक खो गया जी। आप विश्वास कर लेते हैं कि ठीक है यार, अब जब सेटलमेंट हो ही गया तो चेक खो भी गया तो क्या फर्क पड़ता है। पर इन औरतों पर विश्वास मत करना। एक लड़के ने किया, धोखा खाया, उसने सेटलमेंट के पेटे तीन सिक्योरिटी चेक दिए जिसका दुरुपयोग तलाक के बाद उस पत्नी के द्वारा किया गया और अल्टीमेटली उस भाई को 138 एन आई एक्ट के तहत प्रोसिक्यूशन फेस करना पड़ा। वो तो भाई होशियार था, उसके पास सारे दाव पेच थे तो वो जीत गया। तो वही दाव पेच जो उसने लड़े, जो उसने प्लीड करे, मैं आपको बताने जा रहा हूं आज की वीडियो में। टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है साथियों कि जब भी म्यूचुअल divorce हो तो हमें क्या-क्या सेफ्टियां रखनी है, ये भी मैं आपको आज की वीडियो में जो है बताने वाला हूं। टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, पर अगर आपकी जान को बचा रहा है तो ये लंबा वीडियो देखने में कोई हर्ज जो है आपको नहीं होना चाहिए। साथियों शुरू करते हैं आज का टॉपिक। साथियों एक परिवार जो है सेक्शन 138 के तहत जो है दर्ज किया गया Wife के द्वारा। Wife ने क्या लिखा कि मेरा और मेरे पति का जो है शादी के बाद तलाक हो चुका है 17/12/2015 को। उसने ये भी अवर्ट करा कि जब ये शादी सरवाइव कर रही थी तो मेरे father-in-law ने एक वसीयत जो है लिखी। ये वसीयत जो है जिसके तहत मुझे 20 लाख रुपए का शेयर जो है वो दिया गया। उनकी मृत्यु जो है 8/9/2013 को हो गई। उनकी मृत्यु होते ही ये Will जो है फोर्स में आ गई। मेरे पति ने जो भी अमाउंट उस Will के पेटे प्राप्त किया उसमें से मेरा शेयर जो 20 लाख रुपए बनता है उसको पे करने के लिए 3 चेक जो है मेरे पक्ष में जारी किए, जिसमें से एक चेक जो है वो 2 लाख रुपए का है और एक्सिस बैंक का है। जब ये चेक मैंने बैंक में पेश किया तो ये cheque bounce हो गया, मुझे लीगल नोटिस देना पड़ा। जब उसका उसने रिप्लाई नहीं करा, मुझे अमाउंट नहीं दिया, तो मुझे प्रेजेंट कंप्लेंट जो है वो पेश करनी पड़ी। साथियों इस कंप्लेंट पे मजिस्ट्रेट ने क्या गलती करी कि प्रथम दृष्टया अपराध मानते हुए प्रसंज्ञान लेते हुए 17/5/16 के आदेश से अक्यूज को जो है तलब कर लिया। अक्यूज जो है कोर्ट में आया, उसने अपनी बेल कराई, दो सौ इक्यावन सीआरपीसी का नोटिस जो है उसको सुनाया गया और उसके बाद जो है उसने ये कहा कि मैंने कोई अपराध नहीं करा है, मैंने झूठा, मुझे झूठा फंसाया गया है, मैं पूरा केस को लड़ूंगा, जिसको हम कहते हैं क्लेम द ट्रायल।
साथियों, यहाँ पर एक बात समझनी होगी, जैसे उसने ट्रायल जो है क्लेम करी, उसको अपॉर्चुनिटी दी गई कि भैया आप अपनी पत्नी से जो है प्रश्न पूछिए, जिसको हम कहते हैं क्रॉस एग्जामिनेशन। पत्नी के बयान पूरे हो जाने के बाद अक्यूज ने अपने स्टेटमेंट जो है कराए, जो कि रिकॉर्ड हुए 313 सीआरपीसी में। साथियों, ये एक बेसिक प्रोटोकॉल है। उसके बाद अक्यूज ने स्वयं को जो है डिफेंस विटनेस के रूप में उतारा और स्वयं के बयान जो है कराए। अब डिफेंस क्या था अक्यूज का? सबसे पहली बात उसने कहा कि भले ही मेरे साइन चेक पर हैं, उसका यह कहना है कि चेक जिसमें इम्प्यून चेक भी इंक्लूड है were given to the complainant as security at the time of negotiation during the divorce settlement की जब divorce का सेटलमेंट हुआ था उस समय नेगोशिएशन करने के लिए मैंने एज सिक्योरिटी इसको चेक दिए थे। जब मैंने पूरा का पूरा अमाउंट पे कर दिया और हमें divorce ग्रांट हो गया तो वहाँ पर मेरे इन चेक्स का जो है दुरुपयोग हुआ है। ना तो ऐसी कोई बिल लिखी गई है, ना ही ऐसा कोई अमाउंट को देने का प्रॉमिस किया गया है। उसने क्या आर्गूमेंट दिए साथियों कि फाइनल आर्गूमेंट जब किए वकील साहब ने, तो उसने क्या आर्गूमेंट दिए कि हमने section 139 का जो प्रिजम्पशन है वो सक्सेसफुली रिब्यूट कर दिया है। ये 139 एनआई एक्ट क्या है ये भी आप समझ लें कि जब भी 138 एनआई एक्ट के तहत मामला दर्ज होता है तो वहाँ पर अगर चेक परिवादी के पास में है और चेक आपके खाते का है, चेक पर आपके साइन है, तो वहाँ पर कोर्ट ये प्रिज्यूम कर लेगा कि आपने उस राशि के लिए जो चेक पर लिखी हुई है उसके भुगतान के लिए ये चेक दिया है। कॉन्ट्ररी क्या है, ये एग्जिस्ट नहीं करता है, ये बात सही नहीं है। ये प्रूव करने का भार जो है ये अक्यूज पे है। जब तक अक्यूज प्रूव नहीं करता है जो बात परिवादी ने कही है उसको सही मान लिया जाएगा। इसे कहते हैं legal presumption of section 139 of the NI Act. It is clear from the evidence laid down that there was no legal enforceable debt, कि उसका कहना यह कि यहाँ पर कोई लीगल इन्फोर्सेबल डेट नहीं है जब ये चेक को जो है प्रोड्यूस किया गया। फर्स्टली पहला तर्क क्या रहा उसका, the complainant neither placed on record the alleged will, और ना ही उसने ऐसा कोई रिकॉर्ड पेश किया है कि उसे किसी विल के तहत जो है कोई अमाउंट प्राप्त हुआ हो। He has relied upon the bank statement of the accused, उसने अक्यूज के बैंक स्टेटमेंट तक पेश करे और ये कहा कि अक्यूज को उसके खाते में उसके पिता की मृत्यु के बाद कोई राशि जो है प्राप्त नहीं हुई है। उसका ये भी कहना है सेकंड आर्ग्यूमेंट, पहला तो हो गया कि मुझे कोई अमाउंट जो है प्राप्त नहीं हुआ है। उसका ये कहना है कि पूरी की पूरी परिवार जो है वो फॉल्स है। उसने जो एफिडेविट दिया है in support of the complaint वो भी फॉल्स है। लीगल नोटिस जो है या जो विल की बात है ये फैक्ट एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं, ये सारे के सारे फैक्ट जो हैं गलत हैं। Even if due to some typological error the year of execution of such will was mentioned wrongly in the complaint, in absence of any active step on the part of the complainant to get the same corrected or to stabilize such execution through other independent evidence has to be assumed fatal to her claim. तो कुल मिलाकर उसने सच्चाई जो है सामने रखी कोर्ट के by the way of documentary evidence और ये कहा कि किस तरह से फैक्ट्स को, किस तरह से विल को जो है मैनिपुलेट किया गया है और उनके फैक्ट्स को इस परिवाद में जो है असर्ट किया गया है। उसने ये भी कहा कि at the time of divorce settlement जो है लाइबिलिटीज का हो चुका है और divorce की डिग्री जो है प्राप्त हो चुकी है, जिसकी पुष्टि जो है डिफेंस से होती है, जो कि अखंडित है। पूरे की पूरी स्थितियों का फायदा उठाते हुए चेक का जो है मिसयूज किया गया है। उस काउंसिल ने विभिन्न जजमेंट सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के जो हैं उस पर रिलाई किया। इसके विपरीत जो पत्नी का वकील है उसने क्या दाव पेच खेले, उसका ये कहना है कि पति जो है सिग्नेचर को डिनाई नहीं करता है, जिस कारण प्रिजम्पशन जो है 139 में और 118 में, ये प्रिजम्पशन है साथियों पैसों का, जिसको हम कहते हैं प्रतिफल। ये प्रिजम्पशन जो है कोर्ट 118 में ले सकता है परिवादिया के पक्ष में, और डिफेंस जो है साबित करना है अक्यूज को। It is submitted that the accused had issued cheques after divorce decree to pay the complainant की divorce होने के बाद जो है ये चेक दिए गए उसके शेयर का भुगतान करने के लिए, जिस कारण वो जो पैसा है जिसका भुगतान चेक के माध्यम से होना है उसका कोई कंसर्न जो है सेटलमेंट अमाउंट से नहीं है। उसका फर्दर सबमिशन भी ये है कि, अ, कि cheques were handed over for the purpose of security during the negotiation of the divorce proceeding is devoid of any merit. ये बात जो पति रेस कर रहा है ये बात झूठी है, इसको तवज्जो नहीं दिया जाए और पति को जो है वो कन्वर्ट किया जाए। पहला डिफेंस उसने रेस किया था साथियों non receipt of the legal demand notice का, ये कोर्ट ने कर दिया खारिज कि जिस पते पे दिया गया है वो पता आपका है, ये आप डिनाई नहीं करते हैं तो ये डिफेंस आप रेज नहीं कर सकते हैं। साथियों दूसरा दाव पेश पति ने खेला सिक्योरिटी चेक का, इसको भी जो है कोर्ट ने कर दिया खारिज कि भैया ये पॉइंट भी आप रेज नहीं कर सकते हैं। अगर चेक सिक्योरिटी पेटे है तो वहां पर आपकी लाइबिलिटी एग्जिस्ट करती है। पर तीसरा डिफेंस इतना भारी डिफेंस था जिसको पत्नी पार नहीं कर पाई, ये था non existence of any legal liability. ये हमको जो है समझना होगा। इसी ने जो है पति को बचाया, ये है उसके लिए रामबाण जड़ी बूटी। The primary defense taken by the accused is that he has issued cheque including the impugned cheque during negotiation. The liability qua the complainant was settled, which the accused paid to the complainant before decree of divorce was passed, thereby rendering the security cheque devoid of any consideration. तो पहला उसका कहना यह है कि जो सिक्योरिटी चेक है वो मैंने इसलिए दिया कि जब मेरा सेटलमेंट होने वाला था तब मेरे पास जो है पैसे नहीं थे, तब मैंने सिक्योरिटी चेक दिए during the proceeding of negotiation और divorce से पहले ही मैंने अमाउंट चुका दिया, तो मेरे सिक्योरिटी चेक का जो है दुरुपयोग किया गया है, जिस कारण कोई लाइबिलिटी जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती है। दूसरा उसका ये कहना है कि complainant had submitted that the accused issued the cheque in question for the payment of her share of rupees 20 lakh that the father of the accused late Shri Hari Om Sharma bequeathed in favor through a will dated so and so. अब पति के दाव पर पत्नी ने क्या दाव खेला कि नहीं ये गलत बता रहे हैं कि मेरे पति ने जो भी शेयर बिल के तहत लिया है जिसमें मेरा शेयर भी है उसके भुगतान के लिए जो है ये चेक दिया है।
complainant का यह भी कहना है कि उसको डिमांड नोटिस दिया 138 के तहत। In her evidence by the affidavit that said will was executed by her father-in-law in 2006. Interestingly, interestingly, it is only in December 2009 that the party got married. बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि शादी से पहले ही ससुर जी भी आ गए और उनकी विल भी आ गई। बड़ा इंपॉर्टेंट दाव था ये। मतलब कहते हैं ना झूठ के पैर नहीं होते, तो पत्नी का भी बच गया बैंड बाजा। पत्नी ने क्या लिख दिया एफिडेविट में कि 2006 में जो है मेरे ससुर जी ने विल लिख दी। जब शादी ही 2009 में हुई है तो कहाँ है कि ससुर जी और कहाँ है कि विल, पकड़ लिया गया। तीन ईयर पहले से ही विल कैसे लिख दी गई, पत्नी की साँसें फूल गई साथियों। अब साथियों पत्नी ने कितना बड़ा दाव जो है खेला, उसने क्या बोला कि साहब डेट जो है गलती से लिख दी गई है, डेट जो है ये टाइपोलॉजिकल एरर है, क्लरिकल एरर से जो है मेंशन हो गई है, पर उसने ऐसे कोई विल नहीं, ऐसा कोई डॉक्यूमेंट ही जो है वो पेश नहीं करा। तो कोर्ट ने इस बात को भी जो है फेटल माना। यहां क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, she is specifically deposed in her examination that she provided a copy of will to her lawyer. उसने विल की कॉपी जो है वकील को दी थी, जिसने रिकॉर्ड पर प्लेस नहीं करी। डॉक्यूमेंट अगर एग्जिस्ट कर रहा था तो आपने मटेरियल कंसीलमेंट क्यों करा? कोर्ट ने इस बात को जो है फेटल माना। Now where the accused had specifically denied in his defence the existence of any will, तो वहां पर विल साबित करने का भार जो है ये परिवादिया पर है, पत्नी पर है। तो इतना बड़ा दाव जो है पति ने खेला, जो पत्नी के दाव पे जो है भारी पड़ गया। तीसरा point, even if assertion of the complainant is assumed to be true, उसको ये मान ले कि वो सच बोल रही है कि एलिज विल जो है एग्जीक्यूट हुई है, the party got married in 2009, even during such marriage they had a strained relationship. इनकी रिलेशनशिप जो है स्ट्रेंड थे, दोनों में दुश्मनियां थी। अब दुश्मनी के बाद या दुश्मनी होते हुए ऐसी विल के तहत ऐसा शेयर क्यों देगा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क था। और जिसके चलते पत्नी ने जो है वो घर छोड़ दिया 2010 के अंदर, started living separately from September 2013, finally got divorced in 2015. It seems that a little unnatural given the Indian cultural setup that her father-in-law exclusively gifted her 20 lakh rupees in May 2013. तो कोर्ट ने ये कहा कि भैया ये बात तो गड़बड़ लगती है कि जब आप घर भी छोड़ रहे हो और ससुर जी आपके नाम विल कर रहे हैं, ये पॉसिबल नहीं है जी। जब रिलेशनशिप भी आपके स्ट्रगलिंग थे, स्टेबल नहीं थे, तो वहां पर आपकी एविडेंस जो है कॉन्फिडेंस कोर्ट में जो है रिपोज नहीं करती है। तो यहां पर पत्नी का दाव जो है वो फेल हो गया। फर्दर क्या रहा कि father of the accused late Shri so and so executed a will in May 2013, said person have been expired on 8/9/2013. No plausible explanation has been offered by the complainant as to why she did not demand such amount if payable on date, uh, on the part of accused from the accused anytime before November और दिसंबर 2015। अगर ऐसी बात थी तो ये अमाउंट जो है नवंबर या दिसंबर 2015 से पहले क्लेम क्यों नहीं करा, जो कि divorce की प्रोसीडिंग्स से पहले उसे क्लेम कर लेना चाहिए था। इवन divorce पिटीशन में इस राइट को अकर कर लेना चाहिए था। जब वो नहीं करा तो उसकी नीयत जो है वो खोटी कोर्ट को दिखाई गई। When the impugned cheques were allegedly issued, in other word why it is that the complainant did not establish any claim or try to recover her due share under the will of her father-in-law right after he expired in September 2013। तो कोर्ट ने इस स्थिति को जो है फेटल माना। कोर्ट ने कहा कि जब विल इन्फोर्सेबल हो गई थी तो उसने दो साल क्यों वेट करा। तो ये स्थितियां जो है काफी कोर्ट ने जो है घातक मानी और इसका कोई स्पष्टीकरण जो है परिवादिया नहीं दे पाई। तो परिवादिया का ये दाव भी जो है वो फेल हो गया। Again as rightly pointed by learned counsel for the accused कि विद्वान अधिवक्ता जो थे अक्यूज के, उसने सही पॉइंट रखा कि no mention of any such claim of rupees twenty lakh payable under some will due on part of the accused has been made under the divorce decree dated so and so. Insist the complainant is, uh, insist the complaint is observed to submitted on oath all that past present further stand satisfied. यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पॉइंट जो है कोर्ट ने पकड़ा कि जो परिवाद था तेरह बी का, उसमें पत्नी ने लिख दिया कि मेरे समस्त पास्ट और मेरे फ्यूचर और प्रेजेंट डेट जो है वो सेटिस्फाई हो चुके हैं, अब कोई भी अमाउंट जो है वो शेष नहीं है। और कोर्ट ने क्या लिखा, even we assume the existence of will wherein the father of the accused late Shri so and so bequeathed rupees so and so in favour of complainant, the court find it difficult to associate any legal liability with the present accused to pay the complainant such share given he is only one of the legal heir of the deceased testator Shri Hariom Sharma. He is neither alleged to be the executor nor the administrator of any such will. तो कोर्ट ने ये पॉइंट भी जो है पत्नी के खिलाफ माना और अल्टीमेटली इन सब बातों का विश्लेषण करते हुए पति को जो है बरी कर दिया। तो साथियों कितना इंपॉर्टेंट निर्णय जो है ये पति के पक्ष में किया गया कोर्ट के द्वारा। तो साथियों मैं एक बात आपको कहना चाहता हूं कि जिस पत्नी ने आपके साथ धोखेबाजी करी है, अब वो divorce आती है और आप उससे सेटलमेंट कर रहे हैं, तो भूल के भी सिक्योरिटी चेक ना दें। दे रहे हैं तो उसका मेंशन उस परिवाद में जरूर करें जो कि धारा तेरह बी के तहत है। इसके अलावा अलग से एक एफिडेविट भी उससे लिखवाएं। इसके अलावा पांच सौ रुपए के स्टैंप पर लिखा पढ़ी भी करें। जब आप फाइनल अमाउंट दे रहे हैं तो उन चेक को जो है रिटर्न ले लें। विश्वास मत करें, अगर आप विश्वास करते हैं तो धोखाधड़ी आपके साथ ही होगी। और इसके अलावा साथियों अगर वो चेक पत्नी ने खो दिए हैं, अगर पत्नी ऐसा कहती है तो कोर्ट में उस बात का एफिडेविट पत्नी से लें। इस बात को पत्नी के द्वारा ही पुलिस को रिपोर्ट कराएं और अखबार में आम सूचना जो है पब्लिश कराएं। छोटी छोटी बातें, छोटे छोटे खर्चे आपको बड़ी मुसीबत से जो है बचा सकते हैं। अदरवाइज एक बार दुरुपयोग हो गया तो कोई आपकी सुनने वाला नहीं है। साथियों अवेयर रहें, अलर्ट रहें, अपने राइट्स को जो है इन्फोर्स करें। साथियों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।